UPPCS PT 2023 का एग्ज़ाम 14 मई 2023 को होने वाला है। अब गिनती के 50 से 55 दिन बचे हुए हैं। आई होप आप सभी की तैयारी अच्छी चल रही होगी। करंट अफेयर का वेटेज तो ज़्यादा है ही, चालीस क्वेश्चंस आते ही हैं, लेकिन यूपीपीसीएस मेंस का एग्ज़ाम का पैटर्न बदलने से यूपीपीसीएस आयोग के ऊपर ये प्रेशर बन रहा है कि यूपी के करंट अफेयर के वेटेज को भी बढ़ाया जाए। तो उस हिसाब से यूपी से जो रिलेटेड करंट अफेयर्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आज के इस इनिशिएटिव से हम स्टार्ट करने वाले हैं यूपी के करंट अफेयर को कैसे रिवाइज करें, क्योंकि इससे क्वेश्चंस बढ़ने वाले हैं। हाँ, और ये एक चीज़ आप और करिए, हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इंपॉर्टेंट पिक्स और डॉक्यूमेंट शेयर होते रहते हैं, जिसको आप इजीली उससे क्वेश्चंस क्रिएट कर लेंगे, तो उसको आप ज्वाइन करके रखिए, ठीक है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे योटा डेटा सेंटर पार्क के बारे में। योटा डेटा सेंटर पार्क अभी चर्चा में आ गया है। क्यों चर्चा में आ गया है? अभी इसके एक डेटा सेंटर का उद्घाटन मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी ने किया है। कहाँ पे किया है ये? ये पहली बात है, यूपी का first hyper scale data centre है, ठीक है। और इसका पहले टावर का नाम है Yotta D-1, जो कि कहाँ पे बना है? ग्रेटर नोएडा के नॉलेज पार्क पाँच में, ठीक है। तो यानी आपको अब इस यूपी बढ़ने से ग्रेटर नोएडा के नॉलेज पार्क पाँच को भी याद करना पड़ेगा कि स्पेशल जगह कहाँ है, वो भी याद करनी ज़रूरी हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। इस इस डेटा सेंटर को हीरानंदानी ग्रुप द्वारा विकसित किया जा रहा है। इसकी कुल लागत पाँच हज़ार करोड़ की आएगी, ठीक है। ये नोएडा में पहला डेटा सेंटर है। अब इस जो पार्क बन रहा है उसमें कुल छः डेटा सेंटर बनाए जाएंगे और इसका कार्य जो है पाँच वर्षों में पूर्ण किया जाएगा और इसकी कुल लागत उनतालीस हज़ार करोड़ रुपए की लगभग आएगी, ठीक है। इससे इंटरनेशनल फाइबर कनेक्टिविटी मिलेगी। इस ये डेटा सेंटर एक तरीके का अपना माइलस्टोन को सेट करेगा।